अध्यक्ष्मौदेश सबसे पहले मैं आज मेरे छोटे भाई मनीज सिसोदिया को इस सदन में याद करना चाहूंगा आज ही के दिन एक साल पहले मनीज सिसोदिया जी को गिरफतार किया गया था मेरे बगल में बैठा करते थे यहां पर और बिलकुल जूटा केस है लेकिन हम इस वक्त उनका दुख नहीं बनाएंगे हमें उन पर गर्व है हम उन से हम उन से प्रेरना लेते हैं उन्होंने देश के लिए बहुत बड़ा काम किया है गरीबों को गरीबों के बच्चों को भविश्य देने का गरीबों के बच्चों को शिक्षा देने का सपने देखने का उनके सपनों को पर देने का उन्होंने काम किया है 75 साल में जो सारी सरकारें कोई सरकार नहीं कर पाई वो काम उन्होंने किया है तो जाहिर तोर पे इस दुनिया के अंदर इतिहास गवा है कि जब जब इस किसम के लोग आते हैं और विवस्था को ललकारते हैं तो उनके साथ इस तरह का न्याए होता है मेरी सदन से सबसे मेंबर से निवेदन है कि एक बार खड़े होके उनको सिल्यूट कर देते हैं आप ही हो जाओ अच्छा आदमी है मनीस सर्या थैंक्यो आज हम लोग इस पे चर्चा कर रहे हैं LG साहब के अभी भाषन पे धन्यवाद प्रस्ताओं पे चर्चा कर रहे हैं हमारी आपस में मतभेद हो सकते हैं पक्ष के विपक्ष के लेकिन सदन जनतंतर का मंदिर माना जाता है इसकी मर्यादा बनाए रखना जरूरी है आज तक कभी ऐसा नहीं हो लेकिन इस बार और पिछली बार ऐसा हुआ कि LG के भाषन के दुरान विपक्ष के सदस्यों ने काफी नारे बाजी और विघन डाला सुनना तो चाहिए, सुन तो लो सुनके आपको भी मौका मिला, आपने बोला, अपनी बात रखी उस टाइम अभी भाषन में या अगर विघन डालते हैं तो वो फिर राजनीती नजर आती है, वो अच्छी बात नहीं है वो मर्यादा तोड़ने की बात हो जाती है तो मैं इसके निंदा करता हूँ और उमीद करता हूँ कि मेरे साथी जो हैं विपक्ष के वो भविश्य के अंदर इस तरह की हरकत नहीं करेंगे LG साहब ने दिल्ली सरकार के कामों का उलेख किया दिल्ली सरकार आज जो काम कर रही है वो इतिहासिक काम है 75 साल में जो ये सारी सरकारे में किसी पर्टिकलर पार्टी की बात नहीं कर रहा है हम तो नई पार्टी हैं हमारे पहले सारी पार्टी के सरकारे बनी किसी की इस राज्य में बने, किसी की उस राज्य में बने, किसी की यहां बने, किसी की वहां बने, किसी की केंदरे में बने जो काम आज दिल्ली केंदर हो रहा है वो 75 साल केंदर नहीं हुआ और अगर 75 साल में हो गया होता तो हमें पार्टी बनाने की जरूरती नहीं बढ़ती, हमें कोई शौक नहीं था, राजनी थी के अंदर आने का आज दिल्ली मॉडल की चर्चा पूरे देश के अंदर है, किसी कोने में चले जाओ, गाओं गाओं के अंदर किसी कोने में चले जाओ, अभी थोड़े दिन पहले कोई आया था, बहुत बढ़ा निता, वो बता रहा था, बिहार के गाओं गाओं में आप चले जाओ, वहां भी पूरे देश के अंदर आज चर्चा हो रही है तो आज दिल्ली मॉडल बिजली ठीक कर दी पानी ठीक कर रहे हैं पानी में भी काफी काम करना बाकी है दिल्ली बिजली ठीक कर दी स्कूल ठीक कर दी है अस्पताल ठीक कर दी है महला क्लिनिक बना दी है सडकें ठीक कर रहे हैं सारे काम आज दिल्ली के अंदर हो रहे हैं ऐसे काम हो रहे हैं जो एक सशक्त राश्टर की बुनियाद रखने के लिए बहुत जरूरी है जो कि 1950-1960 में हो जाने चाहिए थे हर बच्चे को अच्छे के देश को एक दिशा दिखा रहा है और यह मैं के वल कहने के लिए नहीं कह रहा है मैं तीन सेक्टर्ज का जिकर करूंगा Education, Health और Electricity कई सारे जिकर किये जा सकते हैं ये तीन सेक्टर्स का मैं जिकर करूँगा कि किस तरह से इन तीन सेक्टर्स ने में दिल्ली में जो काम हुए हैं उससे पूरे देश का कैसे उधार हो सकता पूरे देश का उस मौडल से कैसे विकास हो सकता जिक्षा के inkling मनिष से सुधिया जिकर हुए हुआ हैं शिक्षा के क्षेतर के अंदर पूरे देश में ये कहनी की बात निया तरक कुतर्क तो चलते ही रहते हैं अब ही जो आब बात कर रहे थे वो तो कुतर्क है, मतलब किसी भी क्लास रोह contains प्रम के आंदर बहुत शामदार सरकारी स्कूल बन गए, सबसे बड़ा इसका प्रमान ये है कि चार से पांच लाख बच्चों ने प्राइवेट स्कूल से नाम कठा के सरकारी स्कूल में भरती हुएं, ये कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है कि लोग अपने बच्चों को बड बड़े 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 प्राइवेट स्कूलों से निकाल निकाल के सरकारी स्कूलों के अंदर भरती करा रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है, एक जमाना ऐसा था जब लोग अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में भीजना नी चाते थे, सरकारी स्कूल में चला जाये तो साल दो साल में नाम कटा देते थे कि टाइम खराब कर रहा है घर बैठेगा दो पैसे तो कमाएगा आज अगर हमने दिल्ली के अंदर गरीबों के बच्चों को इतनी अच्छी शिक्षा दे दी तो पूरे देश में भी दे सकते हैं पूरे देश में अज क्या मॉडल चल रहा है गुजरात के अंदर पिछले कुछ सालों में छे हजार सरकारी स्कूल बंद कर दिये गए आसाम के अंदर कोविड के बाद साड़े चार हजार सरकारी स्कूल बंद कर दिये गए एसा नहीं कि महाँ पर population कम हो गई है, population तो बढ़ रही है, गरीब भी बढ़ रही है, गरीब भी बढ़ रही है, पॉपलेशन भी बढ़ रही है, और school खोलने की जरूरती और school खोलने की बजाए, अगर 6,000 school इदर बाकी का मेरे पास data नहीं है, हर राजी के अंदर ये ही चल र रहा है कि प्राइविट में भेजो एक तरह से शिक्षा के प्राइविटाइजेशन की और फूरा देश चल रहा है दिल्ली छोड़ के जबरदस्ती की जा रही है गरीब आदमी को जबरदस्ती की जा रही है कि अपने बच्चे को प्राइविट में भेज अब सरकारी स्कूल नहीं होंगे ना टीचेश नहीं हैं ना पढ़ाई हैं आपे साड़े तीन सव स्कूल बताते हैं हम आपे ऐसे हैं जिसमें एक टॉसरी तीसरी चौथी पांचे में सारे बच्चे एक ही ऐसा नहीं है दिल्ली में अच्छे classroom है अच्छे desk है smart classroom है बहुत अच्छे अच्छा स्कूल बहुत अच्छे स्कूल है तो आज ऐसी हालत है एक तरह से पूरा देश के अंदर model अब यह है कि privatization के दो की तरफ धकेला जा रहा है बच्चों को force किया जा रहा है गरीबों को force किया जा रहा है कि अपने बच्चों को सरकारी स्कूल अब बंद करेंगे बच्चों को private school में भेजो ऐसे में दिल्ली एक उधारन है दिल्ली एक model दिखाती है अध्यक्ष मौदे मैंने calculation करी है हमने दिल्ली में जितने शांदार स्कूल बनाए देश में 10 लाख सरकारी स्कूल जिनमें 17 करोड बच्चे पढ़ते हैं पांच लाख करोड रुपए के अंदर देश के सारे सरकारी स्कूल शांदार बनाए जासे हैं मत्र पांच लाख करोड के अंदर पांच लाख करोड रुपए के हैं पान्डो गुप साल करोड रुपई हर साल करोड रुपे हर سाल खर्च करोगे तो पांच साल के अंदर एक ह apparatus उपके दो भाई राज्य से पांच लाख मत्र पांच लाख करोड रुपे के अंदर में ने 17颗 प्रोड बच्चों को हम अच्छी शिक्षा दे सकते हैं उनको अच्छा भविश्य दे सकते हैं और पांच साल में अगर हमने अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दे दी इस देश से गरीबी दूर हो जाएगी गरीबी को दूर करने का इस देश से गरीबी खतम करने का मैं एक रामबान तरीका दे रहा हूँ भाशन देने दो बहुत असान है गरीबी हटाओ फलाना इस पार्टी ने भी बहुत बाशन दिए उस पार्टी ने भी बहुत बाशन दिए गरीबी दूर करने की इच्छा किसी की नही है आज मैं आपको इस सदन के माध्यम से पूरे देश को एक मौडल दे रहा हूं कि जो स्कूल हमने सरकारी स्कूल दिल्ली में बनाए इतने अच्छे शांदार प्राइवेट स्कूलों से भी अच्छे बड़े बड़े नामी गिरामी प्राइवैट स्कूलों से भी छस्वी मीं फूल वाले लिफ्टों वाले और स्मार्ट बोर्ड वाले क्लास रूम जो हमने बनाए मात्र पांच लाख करोड रुपे के अंदर गाउं गाउं के अंदर शांदार सरकारी स्कूल बनाए जा सकते दूसरी चीज़ पर आते हैं हेल्थ पर आज दिल्ली के हर व्यक्ति को हम लोगों ने मुफ्त इलाज कर दिया कि आपका इलाज मुफ्त होगा चाए अमीरों चाए गरीबों सरकारी अस्पताल अच्छे कर दिये जगे जगे महला क्लेनी खोल दिये मुझे ये बात कहते वे बड़ा दुख है कि इनकी पार्टी ने उन अस्पतालों का बेड़ा गर्क करने में कोई कसर ने छोड़े पिछले दो साल के अंदर पिछले दो साल में जिस तरह से LG साहब ने अधिकारियों के माध्यम से दवाईयां बंद कर दी टेस्ट बंद लड़ लड़के मैंने उसको दुबारा चालू कराया लड़ लड़के दुबारा यह अच्छी बात नहीं है यह अच्छी बात नहीं है शिक्षा जिस आदमी ने ठीक करी उसको पकड़ के जेल में डाल दिया हैल्थ जिस ने ठीक करी उसको पकड़ के जेल में डाल दिया फिर भी जब अस्पताल चल रहे थे तो उनकी पकड़के डाक्टरों की बरती, जो खिडकी के ऊपर आदमी बैठता है, घटा इंट्री वपरेटर कीए गतीश केते हैं, डेटा इंट्री वपरेटर एक दिन ओर बास करके सारी निली के इनकी एवमतार कि और नकी आब खरा दिये, एक दिन तो ऐसा आया, सरकारी अस्पताल कर दिये यह लोग बार बार कहते हैं आयुश्मान भारत आयुश्मान भारत क्या है आयुश्मान भारत सबसे बड़ा स्कैम है स्कैंडल है स्कैंडल है सबसे बड़ा स्कैंडल है आयुश्मान भारत क्या कहता है आयुश्मान भारत में यह कहते हैं भी तिरको एक कार्ड देंगे इंशुरेंस कार्ड वो कार्ड लेके आप किसी भी अस्पताल में चले जाओ उसको खांसी है, बुखार है, रोज के और मरा की दवाईया है, वो नहीं मिलेंगे, दवाईयां नहीं मिलेंगे, टेस्ट नहीं होएंगे, डेली का, अगर भाई चांस कोई बड़ी बिमारी हुई और तेरे को अस्पताल के अंदर एडमिट होना पड़ा, तो तेरे परिवार का साल का पांच लाख रुपए का खर्चा मुफ्त है, इंशुरेंस, अब वो इंशुरेंस लेके क्या करें, उत्रा खंड में चले जाओ आप, कहीं इस्पताल नहीं, पचास-पचास कोस-कोस दूर लोग अपनी खटिया के ओपर, वो डंडी सिस्टम क्या कहते हैं, उसको, वो लेके जाते हैं, वो वहाँ पे एक लोकल टर्म है, वो, अस्पताल तो बनाएंगे नहीं, कार्ड दे दिया, कार्ड लेके लोग क्या करें, कार्ड लेके कहा जाएं इस्पताल तो बनाओ पहले, अस्पताल नहीं बनाओगे, कुछ नहीं बनाओगे, तो बेसिकली ये प कि केवर्ड ऐसे लोगों को मिलेगा जिनकी पारिवारी आए साल की ढाई लाक रुपे से कम है ढाई लाक रुपे मतलब 20,000 रुपे 20,000 लग लग बग तो दिल्ली में मिनिमम वेज है जिसके 30,000 रुपे हो गए वो इलाज करा सकता है आज इतना महेंगा इलाज हो रहा हो इला बले मैं पहले आयूशमान भारत बता उसमें ये भी लिखा है सरकारी अस्पतालों को पैसे लेने पड़े दिल्ली में हमने सारे सरकारी अस्पतालों में सारा कुछ फ्री कर रखा है सब कुछ मुफत है इसमें आयूशमान भारत में कमपलसरी है हमारे पीछे पड़े हैं इ सरकारी एस्पतालों के अंदर भी हर सेवा के पैसे लेने पड़ेंगे आपको हर चीज के पैसे लेगा सरकारी एस्पताल फिर उस आदमी के उपर है वो सरकारी में जाए कि प्राइवेट में जाए जहां जाएगा उसको दाइं लेंगे तो पैसे लेंगे, डाग्टर जो बैठा है उसके उसकी जो कंसल्टंसि चारज लेंगे और वो 5 लाक रुपे तक हमने तो सबकुछ फ्री कर दिया, सारों का फ्री कर दिया, यह कहते हैं, ठाइविला करें की इंकम वालों को देंगे, हमने तो सारे अमीर अच्छा है अच्छा एक चीज बताओ अगर इनकी आयोशमान भारत अच्छ है जी टीबी अस्पताल में अभी चले जाओ बॉर्डर पे है दिली और गाजियाबाद के बॉर्डर जी टीबी अस्पताल में 80% पेशेंट यूपी के आ रहे है यूपी के अंदर तो आयोशमान बारत लाग है पिछले चार साल से फिर यूपी वाले इदर क्यों आ रहे हैं एलाज कराने के लिए यूपी के अंदर एंदर यूसमान बारत क्यूं नहीं चल रहा है इधर गुडगाओं की तरफ चले जाओ उदर चले जाओ उदर फरीदाबाद की तरफ पॉतर सारे ह का न तरने वाले इधर आ रहे एं हरें दिल्ली वालो और वह крайic Layton में 10 में bent ao कि स्थारी में पांटकर के लिमिट है जितना मर्याफ करा लो अरे पूरे देश का बोज उठा रिखा गाज दिल्ली वालों अलिकर को ये बचा रहा है नचवगाण के अंदर सारी हर्याने के लोग नचव गड़ के अंदर हर्याने अरे आयोशमान भारत लाग हुए वो इदर क्यूं आ रहे हैं फिर इलाज कराने के लिए और इतना अब रश्टा चार है अध्यक्ष मौदे इतना अब रश्टा चार है ये सीए जी की रिपोर्ट है सीए जी ने आयोश्मान भारत का सितंबर 2018 से 2021 तक का उन्होंने जांच करी 964 अस्पतालों की जांच करी 161 जिल अठाइस स्टेट्स अंड यूनियन टेरिटरिस उसमें उन्होंने पाया सरजरी बाद में हुई है तो फेक केस थे च्छालिस हजार केस ऐसे निकले जिसमें डिस्चार्ज की डेट एडमिशन की डेट से पहले थी मतलब आदमी डिस्चार्ज पहले होगे एडमिशन बाद में हुआ दो लाख से जादा केस ऐसे निकले जो मरे हुए लोगों के थे धेरों केस ऐसे निकले जो एडल्ट्स के थे और उनको पीडिये ट्रिशन ने इलाज कर रखा था बच्चों के डॉक्टर से ह्लाज करा रख था एडिल्स में 9 लाक केस ऐसे निकले जिसमें एक मी फोन नंबर था 99999999999 ये फोन नंबर 9 लाक लोगों का निकला इस तरह के बहुत घपले निकलें ये मैं नहीं कह रहे है ये आईशमान भारत कह रही है ये इनका मौडल है और हमारा मौडल है हमने शांदार अस्पताल बनाए सरकारी अस्पतालों का बुरा हाल था हमने शांदार अस्पताल बनाए हमने ये भी जो अब आप माननी है ओपोजिशन लीडर ने भी बोला कि इल्टरा साउंड की या किसी की पच्चेस दो जार इसके डेट मिल रहे हम फरिष्टे स्कीम लेके आए हम एक और डाक स्कीम लेके आए हैं जिसके अंदर ये है कि अगर आपको किसी भी टेस्ट की एक महीने से बाद की एक महीने से ज़्यादा डेट मिलती है तो अब प्राइवेट से इलाज करा लो उसका खर्चा हम देंगे आपके LG साहब ने इस कीम को भी रोक दिया आपके LG साहब ने इस कीम की भी पेमेंट नहीं होने दी जाके रो LG निवास में राज निवास के अंदर जाके रो की वो क्या कर रहे हैं दिल्ली के लोगों को दुखी कर रखा है उन्होंने और आप ही लोग करा रहे हो यह गंदी राजनीती कर रहे हैं ऐसे मत करो यह ठीक बात नहीं है पाप चड़े गा आप लोगों को उपर वाला देख रहा है उपर वाले से डरो अब हमारा मॉडल है गली-गली के अंदर महला क्लीनिक खोलेंगे गली-गली के अंदर सब को दवाईयां फ्री देंगे किसी के चोटी मोटी बिमारी हो उसको दूर जाने की जरूर थिनी है दूसरा मौडल है, हम बड़े-बड़े अस्पताल शांदार बनाएंगे किसी को फोर्टिस, मैक्स, अपोलो क्यों जाना पड़े हम ऐसे अस्पताल बनाएंगे हमारे वाले ही फोटिस जैसे लगेंगे हमारे वाले ही मैक्स जैसे लगेंगे दिल्ली सरकार की अस्पताल हमने इतने शांदार अस्पताल बना दिये पूरे देश के अंदर शानदार अस्पताल और गाउं गाउं के अंदर महला क्लिनिक खोलने के लिए मात्र पांच लाख करोड रुपए का खर्चा है मैंने सारा कैलकुलेट कर लिया मैंने तो दिल्ली में खोल के दिखाए हैं अस्पताल मैंने तो दिल्ली में महला क्लिनिक खोल के दिखाए है, पंजाब में भी खोल रहे हैं, पंजाब के अंदर अभी मैं जा रहा हूँ, आठ सो महला क्लिनिक बना दिये, साड़े छे सो बन चुके, और मैं दो दिन बाद जा रहा हूँ, सवा सो महला क्लिनिक का उदगाटन और कर हैं मुफ्ति ईलाज देना पांच लाख करोड रुपए के अंदर इस देश के 120 करोड़ लोगों को फ्री लाज मिल सकता है हमें देना आता है तो आज देश को स्वास्त के खेत्र के अंदर भी दिल्ली इने एक दिशा दिखाई है, कर सकते हैं, आब आते हैं बिजली पे, दिल्ली के अंदर पहले बिजली के पावर कट लगते थे, अज 24 घंटे बिजली आती है, गर्व होता है, देश की राजदानी है, पंजाब के अंदर पहले पावर कट लगते थे, डेड़ साल हुआ है दो साल हुए सरकार बने हुए दो साल के अंदर 24 गंटे बिजली आती है हमारे देश में क्यों नहीं आती 24 गंटे बिजली दस साल होगे आपकी सरकार बने हुए देश के अंदर इतने पावर कट क्यों लगते हैं किसानों को पूरी बिजली क्यों नहीं मिलती हमारे घ जानके आप जो डेटा में दे रहा हूँ आपको जानके ताजूब होगा देश के अंदर बिजली की कमीनी हैं देश में चार लाख मेगावाट बिजली की इंस्टॉल्ड के पैसिटी हैं चार लाख मेगावाट बिजली बना सकते हैं और हमारे देश की डिमांड कितनी हैं पी लाक मेगावाद हमारी जरूरत दो लाक, एफेलेबल चार लाक, फिर भी विजली के पावर कट लगते हैं, इतनी निकमी सरकार तो हाई तक कमेताई वोतjust हलें, कि सूझे कि सीख रो, हम मना थोड़ी कर रहे हैं, हम सिखाने को तयार हैं हम यहां राजनीती करने नहीं आए हम यहां राजनीती करने नहीं आए हम यहां पर आपको सिखा देंगे आप लो सारे वोट मैं तो उस दिन पर कहा रहा था सारे वोट तुमारे जिम्में देश की सेवा करने की का जिम्मेदारी हम को देदो हम सेवा कर कि लिखा देगा वोट सारे आप ले लोग चार लाख मेगावाट की इंस्टाल्ड केपैसिटी है दो लाख मेगावाट की हमारी डिमांड है हमें बिजली क्यों नहीं मिल रही जवाब दे सरकार और कई लोग कहते हैं हमने दिली में बिजली मुफ्त कर दी पंजाब में बिजली मुफ्त कर दी है सस्टेनेबल मॉडल ली है मैंने यह भी कैलकुलेट करा पूरे देश के हर आदमी को 200 यूनिट बिजली फ्री देने के लिए डेड़ लाग करोड रुपे चाहिए बस क के लिए डेड़ लाग करोड रुपे में पूरे देश को सारे हर परिवार को 200 यूनिट बिजली फ्री मिल सकती है तो 5 लाग करोड रुपे में स्कूल ठीक हो जाएंगे 5 लाग करोड रुपे में अस्पतार ठीक हो जाएंगे तो 5 लाग करोड रुपे में सब को बिजली फ जाएगी और 11 लाग करोड़ रुपे इन्होंने अपने दोस्तों को उठा कि उनका रिन माफ कर दिया क्या जादा जरूरी था क्या जादा जरूरी था दोस्ती निभाना जादा जरूरी था कि 140 करोड़ लोगों के प्रतिया अपना फर्ज निभाना जादा जादा अभी और भ लोगों को यकीन नहीं हो रहा ऐसी सरकार हो सकती है दो साल के अंदर हर खेत के अंदर खेती का पानी पहुंच गया खेती के शित्र में इतने बड़े-बड़े काम हो रहे हैं आज पंजाब के अंदर एक बड़ा चमतकार हुआ है केंद्र की बीजेपी सरकार ने एरपोर्ट बेच दिये सीपोर्ट बेच दिये एल आईसी बेच दी भेल बेच दी रेल बेच दी सब कुछ बेच दिया और कह रहे हैं एक एक बेचने में स्कैंडल है हर चीज जो बेची इनोंने सब कुछ बेच दिया पुछाब के अंदर गंगा उल्टी वेह रही है एक पावर प्लांट था प्राइवेट सेक्टर में छे हजार करोड रुपए का प्राइवेट वालों का पावर प्लांट था उन से चलनी रहा था सरकार में उसको ग्हारा सो करोड रुपए हम चलाके दिखाएंगे आम आदमी पार्टी का जो दिल्ली और पंजाब का मौडल है, वो इक दिशा दे रहा है, यह बहुत अच्छी बात है, दुख बस ही तो इस बात का है कि हमारे कामों को रोकने की पुरी कोशिश की जा रही है, हमने तो कभी किसी से दुश्मेने की नहीं है, हम तो हाथ जोड़ नहीं है, यह वाली पार्टी भी हमसे सीख लेए, वो वाली पार्टी भी हमसे सीख लेए, हमने कोई, तो मैं धन्यवाद प्रस्ताव का समर्थन करता हूं.